तो आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल studyzone पर। दोस्तों दोस्तों waiting list को लेकर उम्मीदवारों के लगातार कमेंट आ रहे हैं कि नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा क्या हमारी waiting list जारी की जाएगी या नहीं की जाएगी। यह एक सबसे बड़ा सवाल जो है उम्मीदवारों के मन में बना हुआ है, क्योंकि waiting list को लेकर हर एक उम्मीदवार चाहता है कि waiting list जल्द से जल्द जारी होए और वह उम्मीदवार सबसे ज़्यादा चाहते हैं कि जिनके एक या दो मार्क्स की वजह से उनके शॉर्टलिस्टेड जो कैंडिडेट है, शॉर्टलिस्ट में उनके नाम नहीं आ पाए, वो कैंडिडेट चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो है waiting list आए। दोस्तों, उम्मीदवार 4000+1500 पोस्ट की जो वैकेंसी आउट की गई थी, यानी कि दोस्तों शुरुआत में इस पोस्ट 4000 थे और उसके बाद नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा उनके अधिकारियों द्वारा इसमें 1500 पोस्टों की बढ़ोतरी की गई, उसकी waiting list का उम्मीदवार इंतजार कर रहे हैं। और दोस्तों waiting list आएगी या नहीं आएगी, यह एक सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। अगर आएगी तो नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा कब आएगी और कितने उम्मीदवारों के लिए waiting list आने वाली है, उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को देने वाला हूं और आप सभी के सारे जवाब मैं आप सभी को देने वाला हूं, क्योंकि आप सभी को इंतज़ार है waiting list का। और दोस्तों waiting list national health mission द्वारा जारी नहीं की जा रही है, यह एक सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। तो उम्मीदवार इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि waiting list की प्रक्रिया में क्या समय लगेगा और समय लगेगा तो कितना लगेगा। और दोस्तों उम्मीदवारों की एक और शंका है waiting list को लेकर कि नेशनल हेल्थ मिशन के आयोग द्वारा इस waiting list को जारी किया जाएगा नहीं जारी किया जाएगा। तो दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को आज के इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल studyzone के साथ, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि नेशनल हेल्थ मिशन से जुड़ी हर एक अपडेट, चाहे वो न्यू रिक्रूटमेंट की हो चाहे वो रिजल्ट की हो, सबसे पहले आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराई जाती है। तो इसलिए दोस्तों हमारे चैनल studyzone को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि एक लाइक से हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आप सभी के लिए नई नई अपडेट लाने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं waiting list की प्रक्रिया। सबसे पहला दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इस वैकेंसी के अंदर 4000 पोस्ट की वैकेंसी थी, फिर इसके बाद यानी कि इसमें 1500 पोस्टों की इंक्रीजमेंट की गई। तो यह इंक्रीजमेंट से सारे उम्मीदवार बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जो है खुश थे कि इसके अंदर 1500 पद बढ़ाएंगे। पर दोस्तों वही 1500 पद अब उम्मीदवारों के चिंता के कारण बने हुए हैं, क्योंकि शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को तो ले लिया गया, पर दोस्तों इसमें एक 1500 पद, पद बढ़ाने की एक यहाँ पर जो है बहुत ही जो है जेन्युइन वजह भी है, क्योंकि नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा आप सभी को यह भी कहा जा सकता है कि इसमें जो 1500 पद बढ़ाए गए हैं वो इसीलिए बढ़ाए गए हैं कि जो सेकंड waiting list है वो हमें जारी ना करना पड़े, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट की सेकंड लिस्ट हमें जारी नहीं करना पड़े। पर दोस्तों क्या यह सच है? क्या इसी प्रक्रिया से नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा काम किया जाएगा या नहीं किया जाएगा?
पहले दोस्तों यहाँ पर आप सभी को पता है कि 5500 पोस्ट की वैकेंसी यहाँ की जो है waiting list आने वाली है। और दोस्तों ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है इसकी waiting list अप्रैल या मई में आने की यहाँ पर पूरी तरह से संभावना बनाई जाती है, क्योंकि यहाँ पर सी सी एच एन की यहाँ पर जो है सारे एग्ज़ाम और फाइनल जो है क्लियरेंस वो होने वाला है। उसके बाद इसकी waiting list जारी की जाएगी और इसकी waiting list कम से कम दोस्तों यहाँ पर जो है उम्मीदवारों की जो संख्या होने वाली है कम से कम 1200 से 1500 के बीच में जारी होने वाली है। दोस्तों वो किस लिए मैं आप सभी को बताता हूँ, क्योंकि इसके अंदर पहले भी सीट जो है पद के अनुसार पूरे वैकेंट नहीं है और इसकी waiting list आने की ज़्यादा चांसेस हैं। और दोस्तों हो सकता है कि इस पोस्ट के कारण 4000 पोस्ट की जो waiting list है वो आने की जो है उम्मीद वो कम है। वो कैसे दोस्तों वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा हर एक हर एक ज़िले से एक जो है यहाँ पर जो है एक जो है कैलकुलेट कर कर एक यहाँ पर जो है पूरी तरह से यहाँ पर जो है फाइल भेजी जाएगी कि इस ज़िले के अंदर, इस ज़िले के अंदर, इस ज़िले के अंदर या इस ज़िले के अंदर इतने इतने यहाँ पर जो है यहाँ यहाँ पर जो है अभ्यर्थी को निर्धारित किया गया है। उसके बाद नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा, आयोग द्वारा यहाँ पर उन सभी चयनित उम्मीदवारों की जो है सीटें कंफर्म होंगी और उसके बाद दोस्तों जो जो यहाँ पर पद बचेंगे उसकी waiting list जारी होगी। तभी दोस्तों इन प्रक्रियाओं को पूरा करने के लिए और उम्मीदवारों को इंतजार करने के लिए कम से कम चार से पाँच महीने का समय बिल्कुल ही लगने वाला है, क्योंकि जब तक इसकी waiting list कंफर्म नहीं होगी तब तक इसकी waiting list जारी नहीं की जाएगी। तो इसलिए दोस्तों जितने भी इस waiting list का इंतजार कर रहे हैं उन्हें कम से कम चार से यहाँ पर पाँच महीने waiting list के लिए इंतजार करना पड़ेगा, तब जाकर उनकी waiting list यहाँ पर कंफर्म होगी। और दोस्तों देखिए उससे पहले नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा यहाँ पर एक कदम नहीं उठाया जा सकता है, क्योंकि दोस्तों जब तक 5505 पोस्ट की वैकेंसी अगर जल्द से जल्द की जाती है, यानी कि यहाँ पर जो है मार्च के बाद अप्रैल में कर दी जाती है, तो आप सभी को अगर सीट वैकेंट रहती है तो आप सभी को मई के अंदर इसकी waiting list जारी होगी। और दोस्तों waiting list जारी होगी तो इसमें ज़्यादा उम्मीदवारों की शॉर्टलिस्टेड में नाम नहीं आने वाले हैं। ऑलमोस्ट आप यहाँ पर कर सकते हैं कि 300 से 400 से ज़्यादा उम्मीदवारों के इसके अंदर नाम नहीं आने वाले हैं। रीज़न यह है क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि इसकी waiting list की जो प्रक्रिया है, पहले इसके अंदर पदों की नियुक्ति को बढ़ाया गया है, जिसके कारण इसकी जो लार्जेस्ट नंबर ऑफ जो है waiting list थी वो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर उन पदों को बढ़ाने की संख्या से यहाँ पर कट चुकी है। और नॉर्मल यहाँ पर 300 से ज़्यादा की waiting list आने की उम्मीद नहीं है, यहाँ पर आप यह कंफर्म कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसके आंकड़े को कैलकुलेट करके ही नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा आप सभी की प्रक्रिया को जारी किया जाता है। और दोस्तों इसमें एक विलंब होने का एक वजह भी है, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो सत्रह हज़ार प्लस की वैकेंसी थी उसकी भी यहाँ पर जो है रिजल्ट की प्रक्रिया में NHM द्वारा विलंब किया जा रहा है, क्योंकि आप सभी को पता है कि फाइनली जो नेशनल के यहाँ पर जो है हेल्थ मिशन है वो फाइनली 5505 पोस्ट की वैकेंसी पर पूरी तरह से फोकस कर रहा है और जल्द से जल्द उनकी सी सी एच एन को कंप्लीट करने की वहाँ पर तैयारी चल रही है, जिसके कारण हर एक भर्ती की प्रक्रिया में थोड़ा सा थोड़ा विलम्ब हो रहा है, जिसके कारण उम्मीदवारों को थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ रहा है।
दोस्तों, आप 4000 पोस्टों की waiting list का इंतज़ार कर रहे हैं, पर दोस्तों मैं आपको यह पूरे तरह से आश्वासन देता हूं क्योंकि इसमें waiting list ज़्यादा हो जा, जारी तो दोस्तों होगी, पर आप सभी के कम से कम चार से पाँच मिनट लगेंगे और ज़्यादा नहीं दोस्तों 300 प्लस ही कैंडिडेट इसके अंदर वेटिंग के अंदर आने वाले हैं। उससे ज़्यादा दोस्तों वेटिंग के अंदर उम्मीदवार बिल्कुल ही नहीं आने के चांसेस हैं, क्योंकि मैंने आप सभी के सामने सारे फैक्ट और रीज़न रख दिए हैं। क्योंकि दोस्तों अभी जो अपडेट निकल कर आ रही है कि नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा आप सभी के लिए कम से कम फिर से एक जो है वैकेंसी की जो है नोटिफिकेशन जारी होने वाली है और यह सारे जो वैकेंसी हैं वो नए फ्रेश वैकेंसी के अंदर जो है उनकी नियुक्ति कराई जाएगी। इसलिए दोस्तों इन दोनों की जो वैकेंसी है इसमें पहले 505 पोस्ट की ज़्यादा यहाँ पर आएगी और उसके बाद यहाँ पर जो है 4000 की पोस्ट की waiting list आएगी। तो इसलिए दोस्तों दोनों भर्तियों को अगर जोड़ा जाए तो कहीं ना कहीं उम्मीदवारों की थोड़ा सा उन्हें नुकसान हुआ है जिनके एक या दो नंबर से जो है जो उनको शॉर्ट लिस्टेड नहीं किया गया है। बाकी आप सभी को यहाँ पर अपडेट मिल गया कि waiting list की प्रक्रिया कब तक पूरी होगी और आएगी या नहीं आएगी, ये एक सबसे बड़ा सवाल था और सारे डाउट मैंने आप सभी को क्लियर कर दिए हैं। अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो ज़रूर कमेंट करिएगा और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़िए, क्योंकि हर एक अपडेट वीडियो के माध्यम से तो प्रोवाइड आप सभी को नहीं किया सकता है, पर टेलीग्राम के माध्यम से हमें हमारे चैनल के माध्यम से वहाँ पर हर एक छोटी अपडेट आप सभी को यहाँ पर वो वो अपडेट वहाँ पर नोटिफिकेशन के माध्यम से यहाँ पर जो है आप सभी को दे दी जाती है। तो इसलिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए और पहली बार यूट्यूब चैनल पर हमारे आए हुए हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल studyzone को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।